सब्सक्राइब तो वाइब इंस्टिटूट और इंट्रनेशनल एजुकेशन अबाउट कम्प्यूटर्स एंड टेक्निकल्स है गाइज, क्या आप BCA और MCA कर रहे हो? आपकी एक्स्पेक्टेशन क्या है? आपकी एक्स्पेक्टेशन होगी कि मैं BCA और MCA क्वालिफाइट करने के पाद IT इंडस्ट्री में चॉप करूँगा? करेक्ट? ओकी, लेकिन क्या आपको पता है? IT इंडस्ट्री किस तरह के प्रोफेशनल्स को हायर करती है? IT इंडस्ट्री वैसे एंप्लोई को हायर करती है, जिन एंप्लोई को सॉफ्टेस मॉडलिंग, प्रोग्राम मॉडलिंग, प्रोग्रामिंग कंस्ट्रक्शन, सॉफ्टर डिजाइनिंग ये सब करने आता है? क्या आप BCA और MCA करने के रिगार्डिंग ये सब चीज सीख पाते हो? नहीं. आपके टीचर्स जब आपके क्लास में लेक्शर्स देते होंगे, तो अगर वो किसी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजिज को पढ़ाते होंगे, तो वो शिर्फ आपको प्रोग्रामिंग लैंग क्या भी कॉलेजिज से पढ़ो BCA और MCA, शारे कॉलेजिज के लेक्शर्स आपको BCA और MCA में mathematical calculations solve करना ही शिखाएंगे, जैसे आप पढ़ो के C language, तो क्या आपको पता है? C language से आप software भी develop कर सकते हो, लेकिन क्या BCA और MCA करने के regarding C language से आप software develop करना शिखते हो? नहीं. क्यों आपको उतना ही पढ़ाते हैं, जितना से आप examinations qualified कर सको, ओके? तो आप चानते हैं कि BCA, MCA करने के बाद आपकी ज्यादा chances क्या है? आप किस तरह के work को qualify कर पाओगे? Simply, BCA, MCA करने के बाद आप क्या करोगे? मैं बताता हूँ. या तो आप college के professor बनोगे? ओके? नहीं तो ज तब आप वहाँ पे apply करके job करोगे. एक और job placement है, जो BCA और MCA वाले बच्चों को मिलती है, marketing placement. अगर आप अच्छी company join भी कर लेते हो न, तो फिर भी आपको software development का role play नहीं करने दिया जाएगा, या website developer का role play करने नहीं दिया जाएगा. आप से छोटे मोटे काम ही handle करवाए ज जाएगे. लगली उन बच्चों को BCA और MCA के pattern पे job हो जाता है, जो बच्चे किसी institution के जरिए software development की पढ़ाई किये हुए रहते हैं. आप ध्यान डखो, एक software developer को hardware के भी बहतर knowledge होनी चाहिए और softres की भी बहतर knowledge होनी चाहिए. BCA, MCA करने के regarding आपको softres की तो बहतर knowledge हो जाती है, लेकिन hardware की बहतर knowledge नहीं हो पाती है. अब आप जब IT industry में job करोगे, तो बड़े-बड़े IT industry में क्या होता है? कि जब कोई softres बनता है, तो सबशे पहले ये सोचा जाता है कि software किस तरह के devices पे run होने वाली है. याद रखे, बड़े companies के द्वारा जब भी softres बनता है, वो hardware के configuration के अनुशार बनता है. Hardware का configuration जितना strong रहेगा, उस से थोड़ा weak softres का configuration बनाया जाता है, ताकि वो hardware के regarding सही से operate हो शके. लेकिन क्या आप BCA और MCA में practically hardware का knowledge प्राप्त कर पाते हो, नहीं. इसलिए बच्चे BTEC और MTEC करते हैं, जिसकी मदद से वो softres का भी knowledge ले पाते हैं, यानि कि softres कैसे develop करनी हैं, और machine की भी knowledge ले पाते हैं. इसलिए उस company में BCA और MCA वाले बच्चों को skip करके BTEC और MTEC वाले बच्चों को पहले लिया जाता है. क्यों? क्योंकि उनको hardware की बहतर knowledge है. वो जानते हैं कि जब वो softres बनाएंगे, तो वो hardware पे properly cashier run करेगा. किस तरह के hardware के लिए कैसी softres बनानी हैं? ये BTEC और MTEC वाले बच्चे जानते हैं. जरा आपने कभी गौर किया है, BCA, MCA और BTEC और MTEC में programming languages का competition लगभग shame होता है. लेकिन फिर भी BTEC वाले बच्चे को या MTEC वाले बच्चे को पहले क्यों appoint किया जाता है? अकर आपने BCA और MCA किया है, तो आपको softres तो develop करने आते होंगे. लेकिन कैसा softres? जो आपके teachers ने बताया है, सिर्फ वैशा ही softres. BCA और MCA की पढ़ाई जहां होती है, जिस colleges में, वहां के teachers बच्चों से last semesters में वही softres बनवाते हैं, जो पहले से teachers के पास बना हुआ होता है. आप ध्यान रखना, शारे colleges में यही होता है. तो आपने नया क्या अचीव किया? आप नया अचीव करोगे कैसे? क्योंकि आपके teachers ने आपको शुरू से उस pattern पर पढ़ाया ही नहीं है. आपके teachers ने जो languages शिखाया है, उसके जर्ये सिर्फ आप शिखे हो, mathematical calculation solve करना. colleges में CC++ पढ़ाया जाता है आपको यह जावा, तो आप क्या सेखते हो? addition, subtraction, multiplication, division, address, pointers, file handling वगड़ा वगड़ा. इन सभी pattern के अनुशार आपको mathematical calculation में उलजहा लिया जाता है, जिससे आपका BCA और MCA का duration खत्म हो जाता है. और जब last semester में project submit करने की बारी आती है, तो teachers आपको projects को submit करो. उस condition में बचे क्या करते हैं? उन ही teacher से contact करके, उस teachers को पैशे देते हैं और उन ही से project को purchase करते हैं. और वो जो project होता है, वो किसी student ने ही teachers को दिया होता है. ओके, तो यही होता है BCA और MCA की पठाई में, colleges में. तो बहतर होगा कि अगर आप expect करते हो कि मैं IT industry में job तो आप BTEC करो या MTEC करो. अगर आप eligible नहीं हो, financially weak हो, तो आप किसी institution से software development का course कर सकते हो. अभी मैंने भी कुछ दिन पहले launch किया है, जो बच्चे BCA कर रहे हैं और MCA कर रहे हैं. या जो बच्चे 12th qualified है, उनके लिए एक course ADSE, Advanced Diploma in Softness Engineering. यह degree आपको eligible बनाएगी BTEC और MTEC के equal. इस course के अंतरकत BTEC और MTEC के सारे chapters आपको पढ़ाये जाएंगे. आपको मशीनों की बेहतर knowledge दी जाएंगी और बताया जाएगा कि मशीनों के अनुशार किस pattern पे हम software को, website को, games को develop करते हैं. ओके और जहां तक certification की बात है, Trademark Affiliated Institution है मेरा. आपके BCA और MCA के साथ अगर यह degree combined ह होगी, तो आपका degree BTEC के equal होगा. So, kindly, जो मैंने आपको बताया है, उसको deeply सोचे और इस बात पर ध्यान दे. इसकी demo class लेने के लिए आप description को चेक करें, उसमें link मिलेगा, आपको पता चल जाएगा कि ADAC के chapters में मैं आपको क्या-क्या पढ़ाऊंगा और कैसे पढ़ाऊंगा. Okay, कोई queries होती है, तो आप मुझे call करो. वीडियो में perfections लगा हो, तो वीडियो को सब से पहले like करें और आपके friend circle में जो भी बच्चे BCMCA कर रहे हैं या जो करने वाले हैं, उनको ये वीडियो जरूर शेयर करें. So, kindly, मेरे teaching experience को promote करें, मेरे channels को subscribe करना ना भूले और subscribe करने के बाद bell button पे क्लिक करे. So, stay tuned to our channel guys. Thanks for watching my video. Have a great day.